C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-2, Bheen evam Dashamlav, पृष्ठ 36। प्रश्नावली 2.2। 1। ए से डी तक के रेखा चित्रों में निम्नलिखित को कौन दर्शाता है? 1, दो गुणा एक बटा पाँच, दो, दो गुणा एक बटा दो, तीन, तीन गुणा दो बटा तीन, चार, तीन गुणा एक बटा चार। यहाँ ए से डी तक अलग-अलग रेखा चित्र दिए गए हैं। ए, यहाँ तीन वृत्त दिए गए हैं, प्रत्येक वृत्त का दो बटा तीन भाग छायांकित है। बी, यहाँ दो आयत दिए गए हैं, प्रत्येक आयत का आधा भाग छायांकित है। सी, यहाँ तीन वर्ग दिए गए हैं, प्रत्येक वर्ग का एक बटा चार भाग छायांकित है। डी, यहाँ दो वृत्त दिए गए हैं, प्रत्येक वृत्त का एक बटा पांच भाग छायांकित है। 2, ए से सी तक कुछ चित्र दिए हुए हैं, बताइए उनमें से कौन निम्नलिखित को दर्शाता है? 1, तीन गुणा एक बटा पाँच बराबर तीन बटा पाँच, दो, दो गुणा एक बटा तीन बराबर दो बटा तीन, तीन, तीन गुणा तीन बटा चार बराबर दो एक बटा चार। यहाँ ए, बी और सी में अलग-अलग चित्र दिए गए हैं। ए, यहाँ दो वृत्त दिए गए हैं जिसमें प्रत्येक वृत्त में एक बटा तीन भाग छायांकित है। ये दो वृत्त मिलकर एक वृत्त बनाते हैं जिसमें दो बटा तीन भाग छायांकित है। बी, यहाँ तीन त्रिभुज दिए गए हैं जिसमें प्रत्येक त्रिभुज में एक बटा चार भाग छायांकित है। ये तीन त्रिभुज मिलकर दो पूरे त्रिभुज बनाते हैं जिसमें चार बटा चार भाग छायांकित है और एक त्रिभुज जिसमें एक बटा चार भाग छायांकित है। सी, यहाँ तीन वर्ग दिए गए हैं जिसमें प्रत्येक वर्ग में एक बटा पांच भाग छायांकित है। ये तीन वर्ग मिलकर एक वर्ग बनाते हैं जिसमें तीन बटा पांच भाग छायांकित है। पृष्ठ 37।
तीन, गुणा करके न्यूनतम रूप में लिखिए और मिश्रित भिन्न में व्यक्त कीजिए। एक, सात गुणा तीन बटा पाँच, दो, चार गुणा एक बटा तीन, तीन, दो गुणा छह बटा सात, चार, पाँच गुणा दो बटा नौ, पाँच, दो बटा तीन गुणा चार, छह, पाँच बटा दो गुणा छह, सात, ग्यारह गुणा चार बटा सात, आठ, बीस गुणा चार बटा पाँच, नौ, तेरह गुणा एक बटा तीन, दस, पंद्रह गुणा तीन बटा पाँच। चार, छायांकित कीजिए। एक, बक्सा ए के वृत्तों का आधा भाग। दो, बक्सा बी के त्रिभुजों का दो बटा तीन भाग। तीन, बक्सा सी के वर्गों का तीन बटा पाँच भाग। यहाँ ए, बी और सी में अलग-अलग चित्र दिए गए हैं। ए, यहाँ एक वर्ग में चार वृत्त दिए गए हैं। बी, यहाँ एक वर्ग में नौ त्रिभुज दिए गए हैं। सी, यहाँ एक आयत में पंद्रह वर्ग दिए गए हैं। आपको निर्देशानुसार छायांकित करना है। पाँच, ज्ञात कीजिए। ए, एक, चौबीस का एक बटा दो, दो, छियालीस का एक बटा दो। बी, एक, अठारह का दो बटा तीन, दो, सत्ताईस का दो बटा तीन। सी, एक, सोलह का तीन बटा चार, दो, छत्तीस का तीन बटा चार। डी, एक, बीस का चार बटा पाँच, दो, पैंतीस का चार बटा पाँच। छः, गुणा कीजिए और मिश्रित भिन्न के रूप में व्यक्त कीजिए। ए, तीन गुणा पाँच एक बटा पाँच, बी, पाँच गुणा छः तीन बटा चार, सी, सात गुणा दो एक बटा चार, डी, चार गुणा छः एक बटा तीन, ई, तीन एक बटा चार गुणा छः, एफ, तीन दो बटा पाँच गुणा आठ। सात, ज्ञात कीजिए। ए, एक, दो तीन बटा चार का एक बटा दो, दो, चार दो बटा नौ का एक बटा दो। बी, एक, तीन पाँच बटा छः का पाँच बटा आठ, दो, नौ दो बटा तीन का पाँच बटा आठ।
आठ। विद्या और प्रताप पिकनिक पर गए। उनकी माँ ने उन्हें पाँच लीटर पानी वाली एक बोतल दी। विद्या ने कुल पानी का दो बटा पाँच उपयोग किया, शेष पानी प्रताप ने पिया। एक, विद्या ने कितना पानी पिया? दो, पानी की कुल मात्रा का कितना भिन्न यानी फ्रैक्शन प्रताप ने पिया? पृष्ठ अड़तीस। दो Dashamlav तीन Dashamlav दो, भिन्न का भिन्न से गुणन। फरीदा के पास नौ सेंटीमीटर लंबी एक रिबन की पट्टी थी। उसने इस पट्टी को चार समान भागों में काटा। उसने यह किस प्रकार किया? उसने पट्टी को दो बार मोड़ा। प्रत्येक भाग कुल लंबाई के किस भिन्न को निरूपित करेगा? प्रत्येक भाग पट्टी का नौ बटा चार होगा। उसने इनमें से एक भाग लिया और इस भाग को एक बार मोड़ते हुए इसे दो बराबर भागों में बांट दिया। इन दो टुकड़ों में से एक टुकड़ा क्या निरूपित करेगा? यह नौ बटा चार का एक बटा दो अर्थात एक बटा दो गुणा नौ बटा चार को निरूपित करेगा। आइए देखते हैं कि दो भिन्नों का गुणनफल जैसे एक बटा दो गुणा नौ बटा चार को कैसे ज्ञात किया जाए। इसे ज्ञात करने के लिए आइए सर्वप्रथम हम एक बटा दो गुणा एक बटा तीन जैसा गुणनफल ज्ञात करना सीखते हैं। ए, किसी संपूर्ण भाग का एक बटा तीन हम कैसे ज्ञात करते हैं? हम संपूर्ण को तीन समान भागों में बांटते हैं। तीनों में से प्रत्येक भाग संपूर्ण के एक बटा तीन भाग को निरूपित करता है। इन तीनों में से एक हिस्सा लीजिए और इसे छायांकित कर दीजिए, जैसा कि आकृति दो Dashamlav आठ में दर्शाया गया है। आकृति दो Dashamlav आठ। यहाँ एक वृत्त दिया गया है जिसमें से एक बटा तीन भाग छायांकित है। बी, आप इस छायांकित भाग का एक बटा दो भाग कैसे ज्ञात करेंगे? इस छायांकित एक तिहाई यानी एक बटा तीन भाग को दो समान भागों में बांटिए। इन दोनों में से प्रत्येक भाग एक बटा तीन के एक बटा दो को निरूपित करता है।
अर्थात एक बटा दो गुणा एक बटा तीन को निरूपित करता है। आकृति दो दशमलव नौ। इन दो भागों में से एक को बाहर निकाल लीजिए और इसे ए नाम दे दीजिए। ए एक बटा दो गुणा एक बटा तीन को निरूपित करता है। आकृति दो दशमलव नौ। यहाँ इस दिए गए वृत्त के एक बटा तीन छायांकित भाग को दो समान भागों में बांटा गया है। सी ए संपूर्ण का कितना भाग है? यह जानने के लिए शेष एक बटा तीन भागों में से प्रत्येक को दो समान भागों में बांटिए। अब आपके पास ऐसे कितने समान भाग हैं? ऐसे छह समान भाग हैं। ए इनमें से एक भाग है, अतः ए संपूर्ण का एक बटा छह भाग है। इस प्रकार एक बटा दो गुणा एक बटा तीन बराबर एक बटा छह। पृष्ठ उनतालीस। हमने यह कैसे निर्णय लिया कि ए संपूर्ण का एक बटा छह भाग है? संपूर्ण को दो गुणा तीन बराबर छह भागों में बांटा गया और एक भाग इसमें से बाहर निकाला गया। अतः एक बटा दो गुणा एक बटा तीन बराबर एक बटा छह बराबर एक गुणा एक बटा दो गुणा तीन अथवा एक बटा दो गुणा एक बटा तीन बराबर एक गुणा एक बटा दो गुणा तीन। एक बटा तीन गुणा एक बटा दो का मान भी इसी प्रकार ज्ञात किया जा सकता है। संपूर्ण को दो समान भागों में बांटिए और तब इनमें से किसी एक भाग को तीन समान भागों में बांटिए। इनमें से एक भाग को लीजिए। यह एक बटा तीन गुणा एक बटा दो अर्थात एक बटा छह भाग को निरूपित करेगा। इसलिए जैसा कि पहले चर्चा की जा चुकी है, एक बटा तीन गुणा एक बटा दो बराबर एक बटा छह बराबर एक गुणा एक बटा तीन गुणा दो, अतः एक बटा दो गुणा एक बटा तीन बराबर एक बटा तीन गुणा एक बटा दो बराबर एक बटा छह।
एक बटा तीन गुणा एक बटा चार और एक बटा चार गुणा एक बटा तीन, एक बटा दो गुणा एक बटा पाँच और एक बटा पाँच गुणा एक बटा दो ज्ञात कीजिए और जाँच कीजिए कि क्या आप एक बटा तीन गुणा एक बटा चार बराबर एक बटा चार गुणा एक बटा तीन, एक बटा दो गुणा एक बटा पाँच बराबर एक बटा पाँच गुणा एक बटा दो पाते हैं। प्रयास कीजिए। निम्नलिखित बक्सों को भरिए। एक, एक बटा दो गुणा एक बटा सात बराबर एक गुणा एक बटा दो गुणा सात बराबर डैश। दो, एक बटा पाँच गुणा एक बटा सात बराबर डैश बराबर डैश। तीन, एक बटा सात गुणा एक बटा दो बराबर डैश बराबर डैश। चार, एक बटा सात गुणा एक बटा पाँच बराबर डैश बराबर डैश। उदाहरण छह, सुशांत एक घंटे में किसी पुस्तक का एक बटा तीन भाग पढ़ता है। वह दो एक बटा पाँच घंटों में पुस्तक का कितना भाग पढ़ेगा? हल, सुशांत द्वारा एक घंटे में पुस्तक का पढ़ा हुआ भाग बराबर एक बटा तीन। पृष्ठ चालीस। इसलिए दो एक बटा पाँच घंटे में उसके द्वारा पुस्तक का पढ़ा हुआ भाग बराबर दो एक बटा पाँच गुणा एक बटा तीन बराबर ग्यारह बटा पाँच गुणा एक बटा तीन बराबर ग्यारह गुणा एक बटा पाँच गुणा तीन बराबर ग्यारह बटा पंद्रह। आइए अब हम एक बटा दो गुणा पाँच बटा तीन ज्ञात करते हैं। हम जानते हैं कि पाँच बटा तीन बराबर एक बटा तीन गुणा पाँच, इसलिए एक बटा दो गुणा पाँच बटा तीन बराबर एक बटा दो गुणा एक बटा तीन गुणा पाँच बराबर एक बटा छः गुणा पाँच बराबर पाँच बटा छः। साथ ही पाँच बटा छः बराबर एक गुणा पाँच बटा दो गुणा तीन, अतः एक बटा दो गुणा पाँच बटा तीन बराबर एक गुणा पाँच बटा दो गुणा तीन बराबर पाँच बटा छः।
इसे नीचे खींची गई आकृतियों में भी दर्शाया गया है। पाँच समान आकारों, आकृति दो दशमलव एक शून्य में से प्रत्येक पाँच सर्वांग समवृत्तों के भाग हैं। इस प्रकार का एक आकार लीजिए। इस आकार को प्राप्त करने के लिए सर्वप्रथम हम वृत्त को तीन समान भागों में बांटते हैं। आगे भी इन तीन भागों में से प्रत्येक को दो समान भागों में बांटते हैं। इसका एक भाग वह आकार है जिसकी हमने चर्चा की है। यह क्या निरूपित करेगा? यह एक बटा दो गुणा एक बटा तीन बराबर एक बटा छह को निरूपित करेगा। इस प्रकार के भाग मिलाकर कुल पाँच गुणा एक बटा छह बराबर पाँच बटा छह होंगे। आकृति दो दशमलव दस। यहाँ पाँच वृत्त दिए गए हैं, जिसमें प्रत्येक वृत्त के एक बटा तीन छायांकित भाग को दो समान भागों में बांटा गया है। इस प्रकार तीन बटा पाँच गुणा एक बटा सात बराबर तीन गुणा एक बटा पाँच गुणा सात बराबर तीन बटा पैंतीस। इस प्रकार हम दो बटा तीन गुणा सात बटा पाँच को दो बटा तीन गुणा सात बटा पाँच बराबर दो गुणा सात बटा तीन गुणा पाँच बराबर चौदह बटा पंद्रह के रूप में ज्ञात कर सकते हैं। इस प्रकार हम पाते हैं कि हम दो भिन्नों का गुणन अंशों का गुणनफल बटा हरों का गुणनफल के रूप में करते हैं। प्रयास कीजिए, ज्ञात कीजिए दो बटा तीन गुणा चार बटा पाँच, दो बटा तीन गुणा एक बटा पाँच। प्रयास कीजिए, ज्ञात कीजिए आठ बटा तीन गुणा चार बटा सात, तीन बटा चार गुणा दो बटा तीन। गुणनफल का मान। आपने देखा है कि दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल उन दोनों संख्याओं में से प्रत्येक से बड़ा होता है। उदाहरणार्थ तीन गुणा चार बराबर बारह और बारह चार से बड़ा है, बारह तीन से बड़ा है।
पृष्ठ इकतालीस। जब हम दो भिन्नों को गुणा करते हैं तो गुणनफल के मान को दिए गए भिन्नों से तुलना कीजिए। आइए सर्वप्रथम हम दो उचित Bheenon ke gunan फल की चर्चा करते हैं। हम पाते हैं दो बटा तीन गुणा चार बटा पाँच बराबर आठ बटा पंद्रह है। आठ बटा पंद्रह दो बटा तीन से छोटा है। आठ बटा पंद्रह चार बटा पाँच से छोटा है। गुणनफल प्रत्येक भिन्न से कम है। एक बटा पाँच गुणा दो बटा सात बराबर डैश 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 डैश। तीन बटा पाँच गुणा डैश बटा आठ बराबर इक्कीस बटा चालीस डैश डैश डैश। दो बटा डैश गुणा चार बटा नौ बराबर आठ बटा पैंतालीस डैश डैश डैश। आप पाते हैं कि जब दो उचित Bheenon को गुणा किया जाता है तो गुणनफल दोनों भिन्नों से कम होता है, अर्थात दो उचित Bheenon के गुणनफल का मान दोनों भिन्नों में से प्रत्येक से छोटा होता है। पांच और उदाहरण बनाकर इसकी जांच कीजिए। आइए अब हम दो विषम भिन्नों को गुणा करते हैं। सात बटा तीन गुणा पाँच बटा दो बराबर पैंतीस बटा छः। पैंतीस बटा छः सात बटा तीन से बड़ा है। पैंतीस बटा छः पाँच बटा दो से बड़ा है। गुणनफल प्रत्येक भिन्न से बड़ा है। छः बटा पाँच गुणा डैश बटा तीन बराबर चौबीस बटा पंद्रह डैश डैश डैश। नौ बटा दो गुणा सात बटा डैश बराबर तिरसठ बटा आठ डैश डैश डैश। तीन बटा डैश गुणा आठ बटा सात बराबर चौबीस बटा चौदह डैश डैश डैश। हम पाते हैं कि दो विषम भिन्नों का गुणनफल उनमें से प्रत्येक भिन्न से बड़ा है, अथवा दो विषम भिन्नों के गुणनफल का मान उनमें से प्रत्येक भिन्न से अधिक है। ऐसे पाँच और उदाहरणों को बनाइए और उपर्युक्त कथन को सत्यापित कीजिए। आइए अब हम एक उचित और एक विषम भिन्न को गुणा करते हैं। मान लीजिए दो बटा तीन और सात बटा पाँच को। हम पाते हैं दो बटा तीन गुणा सात बटा पाँच बराबर चौदह बटा पंद्रह। यहाँ चौदह बटा पंद्रह सात बटा पाँच से छोटा है और चौदह बटा पंद्रह दो बटा तीन से बड़ा है। पृष्ठ बयालीस। प्राप्त गुणनफल गुणन में उपयोग किए गए विषम भिन्न से कम है और उचित भिन्न से ज़्यादा है। छह बटा पाँच गुणा दो बटा सात, आठ बटा तीन गुणा चार बटा पाँच के लिए भी गुणनफल की जाँच कीजिए। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक मयंक कुमार। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.